जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे RPF Constable के प्रीवियस ईयर के कट ऑफ के बारे में। देखिए दोस्तों, प्रीवियस ईयर में आप सभी को पता है 2018 में आपका भर्ती आया था, तो 2018 के भर्ती के अंतर्गत कैटेगरी वाइज कितना आपका कट ऑफ गया है आज की इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप भी इस बार के भर्ती में फॉर्म अप्लाई किए हैं या फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी को बताएंगे कि RPF Constable के अंतर्गत इस बार आपका पीईटी पीएसटी के लिए कितने छात्र को सिलेक्टेड किया जाएगा रिजल्ट में, वो भी इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आरपीएफ भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट के लिए। देखिए दोस्तों, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ की बात करें तो पिछले बार जो आपका भर्ती था 2018 का भर्ती, उस भर्ती के अंतर्गत दोस्तों जो आपका वैकेंसी था वह जोनल वाइज और ग्रुप वाइज था, यानी कि यहाँ पे अलग-अलग जोन वाइज जो है वैकेंसी आपको देखने को मिलता था और ग्रुप भी अलग-अलग इसमें बटा हुआ था। इसके अलावा दोस्तों कैटेगरी वाइज वैकेंसी था। तो यहाँ पे प्रीवियस ईयर की बात करें तो प्रीवियस ईयर जो 2018 का भर्ती था उस भर्ती में दोस्तों आपका जो कट ऑफ तैयार हुआ था वह ग्रुप वाइज तैयार हुआ था, यानी कि अलग-अलग ग्रुप के अंतर्गत अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपका कट ऑफ रिलीज किया गया था। लेकिन दोस्तों इस बार की जो भर्ती है 2024 की, इस भर्ती में आप सभी देखेंगे कि इस बार आपका वैकेंसी जो है सिंपल कैटेगरी वाइज है, यानी कि इस बार आपका ग्रुप और जोनल की जो प्रोसेस है वह इस बार आपका नहीं अपनाया गया है। ऑल इंडिया लेवल पर यहाँ पे जो है आपका कैटेगरी वाइज वैकेंसी जो है इस बार आपका दिया गया है। तो इस बार जो है काफ़ी सारे बदलाव किए गए हैं वैकेंसी के अंतर्गत। हालांकि दोस्तों प्रीवियस जो 2018 था उसमें आपका ग्रुप और जोनल वाइज जो है वैकेंसी रिलीज हुए थे। तो प्रीवियस ईयर का सबसे पहले देखेंगे ग्रुप ए के अंतर्गत जो जोनल था, यहाँ पे साउथर्न रीजन हो गया, साउथ वेस्टर्न रीजन हो गया, तो ये सभी जो रीजन था ग्रुप ए के अंतर्गत, इसमें कट ऑफ क्या गया था इसके बारे में आप सभी देख लीजिए। देखिए दोस्तों, ये आपका जो कट ऑफ आपको बता रहे हैं ये सीबीटी एग्जाम का जो रिजल्ट आया था और पीईटी पीएसटी के लिए जो कैंडिडेट सिलेक्टेड हुए थे उसका ये कट ऑफ आप सभी को बता रहे हैं। ये फाइनल कट ऑफ नहीं है, फाइनल कट ऑफ के ऊपर भी एक अलग से वीडियो बना देंगे। ये आपका सीबीटी एग्जाम के रिजल्ट का कट ऑफ है। तो इसमें देखेंगे दोस्तों आपका जो ग्रुप ए था इसमें मेल कैंडिडेट का कट ऑफ आप देखेंगे ओबीसी के लिए यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट का, सबसे पहले फीमेल का है, इसके बाद यहाँ पे मेल का है। तो फीमेल के लिए ओबीसी में आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं छियालीस पॉइंट सड़सठ था। इसके अलावा एससी के अंतर्गत, एसटी के अंतर्गत, अनरिजर्व के अंतर्गत इसके अलावा दोस्तों आप सभी यहाँ से देखेंगे, यहाँ से आप देखेंगे मेल कैंडिडेट का ओबीसी में तिरानवे पॉइंट पचपन था। दोस्तों ये 120 मार्क्स का आपका एग्जाम होता है, आप सभी को पता होगा, और उसमें से इतना नंबर जो है आपका कट ऑफ गया था सीबीटी एग्जाम का। एससी का देखेंगे, एसटी का देखेंगे, अनरिजर्व का, और इसके अलावा दोस्तों एक सर्विसमैन का। इसी तरह ग्रुप बी की बात करें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ की, तो ग्रुप बी के अंतर्गत आप देखेंगे फीमेल कैंडिडेट के अंतर्गत ये आपका कट ऑफ गया था कैटेगरी वाइज। और वहीं दोस्तों बात करें यहाँ पे मेल कैंडिडेट की, तो मेल कैंडिडेट का ये आपका कट ऑफ गया था ग्रुप बी के अंतर्गत। और ग्रुप बी की बात करें तो ग्रुप बी के अंतर्गत ये सभी जोन जो है आता था, यहाँ पे जोन का भी नाम आप सभी देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों देखेंगे ग्रुप बी के बाद ग्रुप सी का कट ऑफ प्रीवियस ईयर के अंतर्गत, तो ग्रुप सी में फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज, और मेल कैंडिडेट का कट ऑफ यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। 120 मार्क्स में से ये कट ऑफ आपका गया था। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ग्रुप डी का कट ऑफ, तो ग्रुप डी का कट ऑफ फीमेल कैंडिडेट का आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट का यहाँ पे आपका कट ऑफ है। और इसके बाद दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे आपका जो है मेल कैंडिडेट का कट ऑफ। इसके बाद दोस्तों ग्रुप ई की जो कट ऑफ है वो भी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, मेल का और यहाँ, यहाँ पे फीमेल का और यहाँ पे मेल का। तो ये दोस्तों आपका कट ऑफ है। इसके बाद ग्रुप एफ का यहाँ पे देख लेते हैं। ग्रुप एफ की बात करें तो इसमें केवल मेल कैंडिडेट के लिए ही वैकेंसी था, तो इसलिए केवल मेल कैंडिडेट का ही यहाँ पे कट ऑफ है, फीमेल के लिए इसमें भर्ती नहीं था। तो ये दोस्तों प्रीवियस ईयर का कट ऑफ आपका गया है। अब इस बार क्या कट ऑफ रहेगा इसके बारे में चलिए दोस्तों यहाँ पे जान लेते हैं कि 2024 के अंतर्गत जो है एक्सपेक्टेड आपका क्या कट ऑफ रहने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कि इस बार जो है आपका कट ऑफ क्या रहेगा 2024 के अंतर्गत। प्रीवियस ईयर का कट ऑफ ऑलरेडी आप सभी कांस्टेबल का देख लिए हैं और आप सभी को पता है कि 2024 के अंतर्गत कांस्टेबल के लिए बयालीस सौ आठ आपका वैकेंसी है और चार सौ बावन जो पोस्ट है आपका एसआई के लिए रखा गया है। तो कांस्टेबल के लिए मात्र बयालीस सौ आठ है और बयालीस सौ आठ जो आपका वैकेंसी है इसका टोटल 10 गुना जो कैंडिडेट है आपका सीबीटी एग्जाम में पास होंगे। यहाँ पे जो इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन में भी आपको देखने को मिलेगा टेन टाइम्स जो कैंडिडेट है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी का प्रत्येक कैटेगरी से टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो भी कैटेगरी है उसमें जितना भी पोस्ट है उसका टेन टाइम्स जो है आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा पीईटी पीएसटी के लिए। तो इसके नोटिफिकेशन में भी ये जानकारी दिया गया है। तो बयालीस सौ आठ आपका टोटल वैकेंसी है, इसमें एक जीरो आप सभी ऐड कर देंगे, इतने छात्र का जो है सीबीटी एग्जाम में रिजल्ट रहेगा। और दोस्तों जहां तक कट ऑफ की बात करें तो इस बार जो आपका कट ऑफ है वह काफ़ी ज़्यादा हाई रहने वाला है, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल पर आपका कट ऑफ तैयार होगा। पहले क्या था कि आपका ग्रुप वाइज और जोनल वाइज जो है कट ऑफ तैयार होता था, तो काफ़ी सारे जोन में जो है कम था, किसी जोन में ज़्यादा था। लेकिन इस बार ऑल इंडिया लेवल पर आपका कट ऑफ है तो कट ऑफ आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। और दोस्तों 120 मार्क्स का आपका एग्जाम है, तो आप बिल्कुल जो है टारगेट आपको लेकर चलना है। 85 प्लस का टारगेट तो आपको लेकर चलना ही है, इससे कम का टारगेट नहीं होना चाहिए। अगर आप मेल कैंडिडेट है तो इतना प्लस का टारगेट आपका होना चाहिए, तभी जाकर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तक नाम जा सकता है। क्योंकि दोस्तों इस बार कट ऑफ आपका हाई रहेगा वैकेंसी कम होने के कारण। हालांकि अभी आपको कोई भी कट ऑफ नहीं बता सकता है कि कितना कट ऑफ आपका जाएगा, इसलिए दोस्तों आप सभी अपनी तैयारी पर फोकस करें और 120 में जितना नंबर हो सके उतना नंबर आपको लाना है। तो I hope आप समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।